अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है toxoplasmosis. वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना टॉपिक toxoplasmosis. डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि toxoplasmosis है क्या। toxoplasmosis एक बीमारी है या फिर इसे infection भी कहा जाता है। टॉक्सोप्लाज्मा की जो बीमारी है या जो infection है तो ये पाया जाता है इंसानों में भी, परिंदों में भी और कुछ मैमल्स में। मैमल्स वो जानवर होते हैं जो कि अपने बच्चों को अपना दूध पिलाते हैं। अभी हम बात करेंगे कि इस toxoplasma infection या बीमारी की वजह क्या चीज़ बनती है। तो इसकी वजह है एक पैरासाइट जिसका नाम है toxoplasma gondii, जो कि एक यूनिसेलुलर यानी कि सिंगल सेल्ड पैरासाइट होता है। अभी हम बात करेंगे कि ये toxoplasma gondii का जो पैरासाइट है तो ये इंसानों में मुंतकिल कैसे होता है। तो सबसे पहली वजह कि जब इंसानों का कांटेक्ट आता है डायरेक्टली बिल्लियों के फीसेस के साथ या स्टूल के साथ, यानी जो जगह बिल्लियों के लिए बनाई गई होती है वहाँ पर अगर ये स्टूल पास करते हैं, फीसेस पास करते हैं और इंसानों के हाथ उससे गंदे हो जाते हैं किसी न किसी वजह से, तो ये पैरासाइट बहुत आसानी से इंसानों के जिस्म में मुंतकिल हो जाता है। या अगर इन बिल्लियों के फीसेस या स्टूल की वजह से ज़मीन का कोई हिस्सा जब गंदा हो जाता है और इंसान का कांटेक्ट आता है इस सॉइल के साथ, तो भी ये पैरासाइट बहुत आसानी से मुंतकिल हो जाता है इंसानों के जिस्म में। इसके अलावा अगर इंसान ऐसा गोश्त खाएं जो कि अच्छी तरह से आग पर ना पकाया गया हो, ख़ासकर लैम का गोश्त जिसे दुम्बा कहा जाता है, पोर्क सुअर का गोश्त और इसके अलावा शेलफिश और एक दूसरा जो एनिमल है जिसे हिरन कहा जाता है वेनिसोन, अगर उसका गोश्त अच्छी तरह से ना पकाया जाए और खाया जाए तो ये पैरासाइट बहुत आसानी से मुंतकिल हो जाता है इंसानों के जिस्म में। इसके अलावा वो ख़वातीन जो हामिला होती हैं और उनके पेट में जो बच्चे होते हैं, अगर इन ख़वातीन को फ्रेश infection हो जाता है toxoplasma gondii का, तो ये प्लेसेंटा के थ्रू अपने बच्चों में infection को ये मुंतकिल कर सकते हैं, यानी इस पैरासाइट को मुंतकिल कर सकते हैं। दूध से बने जो डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं, अगर ये अनपास्चुराइज्ड होंगे, ठीक तरह से दूध को नहीं उबाला जाएगा, या वो पानी जिसमें toxoplasma gondii मौजूद हो सकता है और उसको ठीक तरह से बॉयल ना किया जाए, वो गंदा हो इस पैरासाइट से, तो अगर ऐसी चीज़ें भी इस्तेमाल की जाएंगी तो भी ये पैरासाइट आसानी से इंसानों के जिस्म में मुंतकिल हो जाता है।
इसके अलावा ये ब्लड ट्रांसफ्यूजन से और ऑर्गन ट्रांसप्लांट से भी मुंतकिल हो सकता है दूसरे इंसानों में। अभी हम बात करेंगे कि इस toxoplasmosis बीमारी की अलामात क्या होती हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ आपने नोट करनी है कि इस बीमारी की अलामात ज़्यादातर लोगों में नहीं होती, यानी वो लोग एसिम्टोमेटिक होते हैं, लेकिन कुछ लोगों में अलामात आ सकती हैं और वो अलामात हैं कि उनका जिस्म बहुत ज़्यादा थकता है। वो ख़वातीन जो हामिला होती हैं तो उनके बच्चे ज़ाया हो सकते हैं, बुखार होता है इन्हें, सर दर्द होता है और जो लिम्फ नोड्स हैं उसमें सूजन आ जाती है और ख़ासकर जो नेक रीजन में लिम्फ नोड्स होते हैं। इसके अलावा पूरे जिस्म में दर्द होता है, जो दिल के मसल्स होते हैं तो उसकी सूजन हो सकती है, जो लंग्स हैं तो उसकी भी इन्फ्लामेशन हो सकती है। अभी हम बात करेंगे कि toxoplasmosis जो बीमारी है तो इसकी अलामात उन लोगों में कैसी होती है जिनका इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है। और ये याद रखें कि ये बीमारी ख़ासकर उन लोगों के लिए बहुत ख़तरनाक होती है जिन्हें एच आई वी होता है या जो जो लोग कीमोथेरेपी करवा रहे होते हैं, कैंसर का इलाज करवा रहे होते हैं या कोई क्रॉनिक और किस्म की बीमारी होती है और उसकी वजह से इनका जो इम्यून सिस्टम होता है वो बहुत ज़्यादा वीक और कमज़ोर हो चुका होता है। तो ऐसे लोगों में जो अलामात हैं तो वो मंदरजा ज़ैल हैं। झटकों का आना, इनका जो दिमाग है तो उसमें बहुत सिवियर डैमेज हो जाता है, अकुलर toxoplasmosis इन्हें हो सकता है और आंखों का बहुत सिवियर डैमेज हो जाता है। इसमें इनको चलने में फिरने में बहुत ज़्यादा मसला और मुश्किल होता है और जो जिस्म की जो मूवमेंट्स होती हैं तो वो भी काफ़ी एबनॉर्मल हो जाती हैं। अभी हम बात करेंगे कि इस toxoplasmosis की वजह से जो अलामात हैं उन बच्चों में जो अभी तक माँ के पेट में हैं या जो पैदा हो जाते हैं, जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं, तो उनमें अलामात क्या होती हैं। तो वो अलामात हैं, बॉडी पर रैशेज़ आ जाती हैं, मेंटल रिटार्डेशन होती है, यानी इनका दिमाग ठीक तरह से काम नहीं करता, एबनॉर्मल होता है, ये अंधे हो जाते हैं या हो सकते हैं, या इनके जो सुनने की एबिलिटी होती है, काबिलियत होती है, तो वो भी ये ख़त्म कर देते हैं, यानी डेफनेस इनमें हो सकती है। लिवर डैमेज इनमें हो सकता है, इनके लिवर का साइज़ बढ़ सकता है, इनके स्प्लीन का साइज़ बढ़ सकता है, इन्हें सीजर्स होते हैं यानी झटके आते हैं इन पर। अभी बात करेंगे कि इस toxoplasmosis की बीमारी की तशख़ीस कैसे की जाती है। तो इसके लिए टेस्ट किया जाता है खून में आईजीएम और आईजीजी का बाय आईसीटी मेथड, जो कि एक स्ट्रिप मेथड है। इसके अलावा खून से ELISA का टेस्ट भी आईजीएम और आईजीजी के लिए किया जाता है। पीसीआर टेस्ट, बोन मैरो कल्चर किया जा सकता है। बायोप्सी के सैंपल पर जिम्जा स्टेनिंग की जा सकती है। इसके अलावा हीमाटॉक्सिलिन और यूसिन स्टेनिंग की जा सकती है बायोप्सी के सैंपल पर। इसके अलावा पीरियोडिक एसिड शिफ, जिसे पास स्टेनिंग कहते हैं, वो भी की जा सकती है बायोप्सी के सैंपल पर। लेटेक्स एग्लूटिनेशन टेस्ट भी किया जाता है। इनडायरेक्ट हीम एग्लूटिनेशन टेस्ट भी अवेलेबल है इस Toxoplasmosis की बीमारी के लिए। इनडायरेक्ट फ्लोरेसेंट एंटीबॉडी टेस्ट भी अवेलेबल है और वेस्टर्न ब्लॉटिंग भी की जा सकती है toxoplasma gondii की तशख़ीस के लिए। इसके अलावा डियर व्यूवर्स और भी टेस्ट हैं जैसे अल्ट्रासाउंड है, सीटी स्कैन है, एमआरआई है और एमनियोसेंटीसिस है, जो कि माँ के पेट के अंदर एक फ्लूइड होता है वो लिया जाता है सिरिंज की मदद से और उसे फिर चेक किया जाता है कि कहीं उसमें एबनॉर्मेलिटी तो नहीं है। अभी हम बात करेंगे कि इसका इलाज कैसे किया जाता है toxoplasmosis की बीमारी का। तो इसमें दो मेडिसिन्स कंबाइनली इस्तेमाल किए जाते हैं। पहला मेडिसिन कहलाता है पायरामिथामीन और दूसरा कहलाता है सल्फेडियाजीन। तो इनको कंबाइनली इस्तेमाल किया जाता है और साथ में एक विटामिन भी दिया जाता है जो कि कहलाता है फोलिक एसिड। अभी हम बात करेंगे कि हम किस तरह से toxoplasmosis की बीमारी से ख़ुद को बचा सकते हैं। तो जब भी किसी बाग में काम करना हो या किसी ज़मीन के हिस्से में काम करना हो तो ग्लव्स का इस्तेमाल करें। पानी हमेशा बॉयल उबला हुआ पानी पिएं या फिर जो मिनरल वाटर होता है बॉटल वाटर तो वो पिया करें। गोश्त को अच्छी तरह से पकाना है और अच्छी तरह से पकाने के बाद उसे खाना है और सब्जियों को और फ्रूट्स को अच्छी तरह से धोकर फिर इस्तेमाल करना है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, मेरे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।